हेलो वियर्ज, स्चाई और अच्छाई की तलाश में पूरी दुनिया घूम ले, अगर वह आपके अंदर नहीं तो कहीं भी नहीं, सारी जिन्दगी अच्छा करके भी चंद पलों की गलती हमें बुरा बना देती है, अगर आप अपनी जिन्दगी से प्यार करते हैं तो वक् कर खाने वाले कभी बुखे नहीं रहते, बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं, लोग सुनते हैं चुप चुप कर और कहते हैं दिवारों के कान होते हैं, दिखावे के शरीफ बनने की आदत नहीं है हमारी, शबच चाहे जैसे भी हों खुले आम जिंदगी की लंबाई नहीं बलकि गहराई माइने रखती है जुरूरत से ज़ादा अच्छे बनोगे तो जुरूरत से ज़ादा इस्तेमाल किये जाओगे एक हजार अच्छे काम कर लो और फिर एक गलती कर दो लोग सब भूल जाते हैं वो एक गलती यात रखते हैं यदि आप मेरे पास आकर किसी और की बुराई करते हैं तो मुझे कोई संधिया नहीं की आप दूसरों के पास जाकर मेरी बुराई करते होंगे बुरी संगत उस कोईले के समान है जो गर्म हो तो हाथ को जिला देती है और ठंडी हो तो काला कर देती है केवल साहस के भोसे किसी कार्या को पूरा नहीं किया जा सकता पहचान से मिला काम थोड़े बहुत समय के लिए रहता है लेकिन काम से मिली पहचान उमर भर रहती है छोटे थे तो सब नाम से बुलाते थे, बड़े हुए तो बस काम से बुलाते हैं कफन भी क्या चीज है, जिसने बनाया उसने बेज दिया, जिसने खरीदा उसने इस्तेमाल ही नहीं किया, और जिसने इस्तेमाल किया उसे मालू ही नहीं था चोटी सी जिन्दगी है हर बात में खुश रहो, जो चहरा पास ना हो, उसकी अवाज में खुश रहो, कोई रूठा हो आप से उसके अंदाज में खुश रहो, जो लोटके नहीं आने वाले उसकी याद में खुश रहो, कल किसने देखा है अपने आज में खुश रहो आस्मा में मट ढूंड अपने सपनों को, सपनों के लिए तो जमी जरूरी है सब कुछ मिल जाए तो जीने का क्या मजा, जीने के लिए तो एक कमी जरूरी है जिसको जो कहना है कहने दो, अपना क्या जाता है, ये वक्त-वक्त की बात है और वक्त सबका आता है उन्चा वही उठता है जो हलका होता है इसलिए अपने बीतर से एंकार निकाल कर खुद को हलका करें चलने वाले पैरों में भी कितना फरक होता है एक आगे तो एक पीछे लेकिन ने तो आगे वाले को अभिमान होता है और ना ही पीछे वाले का अपमान क्योंकि उन्हें पता होता है कि कुछ ही समय में यह प्रिस्थिती बदलने वाली है इसी को जीवन कहते है कर्मों का गिनित बड़ा सीधा वो सरल है कर भला हो भला, कर बुरा तो हो बुरा मुड़कर पीछे ने देख जो छूट गया वो तेरा हित्था ही नहीं जिन्दगी में तपिश को भी सहन करना जरूरी है अक्सर वो पोदे भी मुर्जा जाते हैं जिनकी परविष छाया में होती है दुआ कभी खाली नहीं जाती, बस लोग इंतजार नहीं करते फूल कभी दो बार नहीं खिलते, जर्म कभी दो बार नहीं मिलते मिलने को तो हजारों लोग मिल जाते हैं पर हजारों गलतियां माफ करने वाले माबाप नहीं मिलते वक्त सिखा ही देता है सिलसला जिद्गी का फिर हालात क्या, हैसियत क्या और उमर क्या कौन कहता है आस्मा में सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबीय से उचालो यारो माफी मांगना एमम किसी को माफ करना इश्वर की नजरों में सरफ सेष्ट है इसके लिए इंसान का दिल बड़ा होना चाहिए विश्वास जीवन का वह मूलबू सिदान्थ है जो सबी रिष्टों को गोंद की तरह चिपकाई रखता है बेशक आप बुद्धी मान है मगर लोगों को बेवकू समझने की गलती नहीं करें जीवन में समस्यें आपको बरबाद करने के लिए नहीं आती बलकि आपकी छिपी हुई प्रतिबा और ताकत की पहचान कराने आती है विचार कीजिए जब हमारा जनम हमारी मर्जी से नहीं होता और मर्न भी हमारी मर्जी से नहीं होता तो इस जनम मर्न के बीच में होने वाली सारी व्यवस्था हमारी मर्जी से कैसे हो सकती है जब खुदा तुम्हें बहुत नीचा लेकर जाई तो समझ आओ कि वो तुम्हारी जड़ को मुझबूत बना रहा है क्योंकि वो तुम्हें बहुत उंचा लेकर जाने वाला है अतीत चला गया उसके लिए अपना समय खराब मत करिये वविश्य के सपने मत देखिये वो कभी नहीं आएगा केवर वर्तमान आपके पास है वर्तमान में जियो कल के लिए सबसे अच्छी तयरी यही है कि आज अच्छा करो विए दोंट फोर्गेट प्लीज लाक शेयर स्क्राइब और कमेंट थैंक यू